हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? तो आज के रीडिंग में हम देखने वाले हैं कि कि आखिर वो आपसे क्या चाहते हैं, ठीक है। तो ये हमारा रीडिंग का आज का टॉपिक रहने वाला है। सो आप लोग मेरे साथ ये रीडिंग देखेंगे और इस रीडिंग में पूरा फोकस करके देखेंगे, ठीक है। तो मैं आशा करती हूँ आप सबसे कि आप लोग पूरी तरीके से इस शुरू से लेकर के लास्ट तक मेरे साथ बने रहेंगे। तो रीडिंग का टॉपिक मैंने आपको बता दिया और याद रखिए कि general reading है, कलेक्टिव है, ठीक है। और ब्रेसलेट के रिव्यूज़ लगातार आ रहे हैं लव लाइफ के लिए और ये आपके करियर के लिए। सो जिनको भी ब्रेसलेट की बुकिंग करवानी है वो मैं आपको जो है यही व्हाट्सअप नंबर पे बुकिंग करवानी है, ठीक है। वो मैं आपको जो है ना आप मैसेज करोगे तो वहाँ से रिप्लाई मिलेगी, मैं रिप्लाई नहीं करूँगी, लेकिन जो रिप्लाई होगा, ठीक है, उनसे ही आपकी बुकिंग हो रही, ठीक है। तो आप जो है बुकिंग करवा सकते हैं। मैं इसका रिव्यू फिर से एक नया रिव्यू आपसे शेयर कर रही हूँ। तो चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। और ये भी बता दूँ कि मुझसे अगर आप personal reading लेने में इंटरेस्टेड हैं तो आप मुझसे personal reading भी ले सकते हैं, जो कि पेड रीडिंग होती है। चलो करते हैं स्टार्ट। सो प्लीज़ गाइड कीजिएगा एंजल्स। देखते हैं कि आखिर वो आपसे क्या चाहते हैं। सारे कार्ड्स निकालेंगे हम। ओके, फोर कार्ड्स ही रहने देते हैं। बॉटम ऑफ द डेक देख लेते हैं। Wow, milk and honey, very nice, बहुत ही अच्छा कार्ड, बहुत ही अच्छा कार्ड। आपके रिलेशनशिप में आपके पर्सन आपका साथ चाहते हैं। मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि आपके पर्सन आपका साथ चाहते हैं, ठीक है। कार्ड्स बता रहे हैं क्लियरली। <laughs> सो आप जो है ना हैप्पी हैप्पी हो जाओ, क्योंकि हैप्पी रहने वाली बात ही है। <laughs> चलो करते हैं, कार्ड्स निकालते हैं। अब देखते हैं क्या कार्ड्स निकालते हैं, निकल के आते हैं हमारे पास। Three cards, bottom of the deck, boundaries. So I think focus ज़्यादा है, सो एक मिनट, हाँ अब ठीक है, कार्ड्स अच्छे से दिख रहे हैं। बाउंड्रीज का कार्ड है। चलो ठीक है, तो थोड़ी सी मैं डिटेल रीडिंग करने वाली हूँ। डिटेल रीडिंग ज़्यादा लंबी भी नहीं होगी, ठीक है, बट रीडिंग रहेगी कि हाँ सारी चीज़ें क्लियर हो जाएं। वो क्या चाहते हैं आपके साथ।
ला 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 ला। Bottom of the deck, wonders, wow, बहुत ही अच्छी एनर्जीज, ठीक है। तो ये हमारे पास कार्ड्स आ चुके हैं, ठीक। अब हम TAROT के द्वारा देखेंगे, लेकिन बाद में, पहले हम इन कार्ड्स को देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमने ये कार्ड निकाला था, तो इसी को ओपन करूँगी मैं सबसे पहले। तो इनका कार्ड है नंबर टू, अगेन नंबर ट्वेंटी का कार्ड यानी कि number two, imagine, number thirty six, okay, and है मेरे पास number sixteen, all the that glitters, हो गए। चलो इससे कार्ड देखते हैं, फॉरगिवनेस, इमोशनल फ्रीडम, एंड है मेरे पास द डिस्ट्रॉयड फेमिनाइन। चलो अब ये भी कार्ड देख लेते हैं कि क्या कार्ड है। Going forward, enlightenment, I think card आपको दिखेंगे, एंड है मेरे पास प्योरिटी, वाओ। सो अब कार्ड ठीक है, आपको दिख रहा है, मैं थोड़ा सा और फोकस, सही है, हाँ चलो। तो यहाँ पे जो कार्ड्स हैं क्लियरली बता रहे मुझे, आपके जो कार्ड्स हैं आपके पर्सन और आपके बीच में थोड़ा बहुत, ठीक है, आपके पर्सन ने आपको तकलीफ़ दिया है, आपको दर्द दिया है, आपको जो है हमेशा जो है ये पर्सन तकलीफ़ देते रहते हैं, आपको ऐसा फील होता है। और ऐसा भी फील होता है कि इसे मेरी फीलिंग्स, मेरे इमोशंस की कोई कदर नहीं है, ठीक है, और मैं इससे कितना बर्दाश्त करूं। आप कभी-कभी ये सोचते हो कि मैं इसे कितना बर्दाश्त करूं, क्यों ये बार-बार मेरे साथ ऐसा करता है, क्यों ये बार-बार मेरे साथ ऐसा करती है, ऐसा भी है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे आपको जो है काफ़ी तकलीफ़ होती है, आपकी फीलिंग्स, आपके इमोशंस की बिना परवाह किए आपके पर्सन आपको कभी-कभी बहुत ज़्यादा हर्ट कर जाते हैं, जिसकी वजह से आप टूट जाते हो, काफ़ी तकलीफ़ होती है आपको। आप एक्सपेक्ट करते हो कि आपके पर्सन आपको बहुत प्यार देंगे, बहुत ज़्यादा। यहाँ पे फेमिनाइन एनर्जी ज़्यादा है, तो जितने भी मेरे व्यूअर्स देख रहे हैं वो डीएफ की एनर्जी में है। तो यहाँ दिख रहा है कि आपके पर्सन इंतज़ार कर रहे हैं कि पहला मोमेंट कौन लेगा, पहला एक्शन कौन लेगा, मैं या फिर वो। सो, पहला एक्शन लेने का इंतज़ार हो रहा है, क्योंकि इस पर्सन ने आपको बहुत तकलीफ़ दी है, बहुत दर्द दिया है, बहुत चोट पहुंचाई है इस पर्सन ने, ठीक है। और ये पर्सन आपको लेकर के काफ़ी सोचते तो हैं कि हाँ काफ़ी ज़्यादा सोचते हैं कि हाँ आ, जो होता है ना कि हाँ सोचना, प्यार करना, है ना, ये सारी चीज़ें। देखो, आपके पर्सन ने बहुत तकलीफ़ दी है आपको और इस पर्सन को बहुत ज़्यादा रिग्रेट भी फील होता है। ये पर्सन बहुत ज़्यादा रिग्रेट फील करते हैं। आपको चोट पहुंचाई है इस पर्सन ने, बेशक चोट पहुंचाई है इस पर्सन ने यहाँ पे, लेकिन ये पर्सन ऐसा नहीं है कि चोट पहुंचा करके और खुश है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये पर्सन को बहुत ज़्यादा रिग्रेट फील हो रहा है और अपने आप को कोसता, कोसना इस पर्सन को जो है ना मुझे नज़र आ रहा है, ठीक है। मैं देख पा रही हूँ कि आपके पर्सन को, आपके जो पर्सन हैं वो अपने आप को कोस रहे हैं, ठीक है, कि आपके साथ इन्होंने गलत किया है, क्योंकि यहाँ पे जो है ना आपको तकलीफ़ बहुत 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 ज़्यादा दी है, ठीक है। और वही है कि इनके चेहरे पे मास्क लगा हुआ था, आप समझ नहीं पाए, आपको ऐसा लगता है कि इनके चेहरे पे मास्क था और मैंने पहचाना नहीं, तो ये मेरी गलती है। और आप उदास रहते हो, परेशान रहते हो, बट वही है कि इतना ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे सच्चाई सामने एक ना एक दिन आती है, वैसे ही आपके सामने भी आई है आपके पर्सन की सच्चाई, ठीक। तो यहाँ पे दिख रहा है कि आपके जो पर्सन हैं आपके साथ क्या चाहते हैं, तो सबसे पहले ये आपके साथ स्टार्ट करना चाहते हैं, न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं आपसे स्टार्ट, मतलब कि आपके तरफ से ये सोचते हैं कि कोई मैसेज आए, कोई कॉल आए, ठीक है। तो आपके तरफ से कोई ना कोई मैसेज, किसी ना किसी कॉल का इंतज़ार है इनको, और चाहते हैं कि आप ही पहले शुरुआत करो, उसके बाद ये पर्सन बात करेंगे। ये पर्सन आपको लेकर के काफ़ी ज़्यादा मैनिफेस्टेशन करने आ, के बारे में सोचते हैं या मैनिफेस्ट ऑलरेडी करते हैं, ठीक है, विजुअलाइजेशन करते हैं, ठीक है। यहाँ पे आ, एक विजुअलाइजेशन टेक्निक का ही यूज़ करते हैं ये पर्सन, आप भी करते होगे लेकिन ये पर्सन भी करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पर्सन आपको लेकर के बहुत बहुत ज़्यादा प्यार है, इमोशंस है, फीलिंग्स हैं, और ये पर्सन चाहते हैं कि अब वो प्यार, वो रिलेशन फिर से निभाया जाए, फिर से बनाया जाए, जिस तरीके से हम पहले रहते थे उसी तरीके से फिर से रहा जाए एक दूसरे के साथ। तो ये पर्सन का देख पा रही हूँ कि ये पर्सन जो है ना पॉजिटिव तो है, ठीक है, यहाँ पे पॉजिटिव तो है, क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि अब जो भी रिस्क होगा, जो भी आप दोनों के रिलेशनशिप में रिस्क आएगा, उसको ये पर्सन रिस्क को एक्सेप्ट करने को तैयार है। अगर आप इनको माफ़ करें तो यहाँ पे ये आपकी लाइफ में आना चाहेंगे, ये पर्सन ऐसा आ, सोच रहे हैं।
यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि आपके पर्सन इमोशनल फ्रीडम चाहते हैं, ठीक है, इमोशनली फ्रीडम चाहते हैं। ये पर्सन ऐसा नहीं चाहते हैं कि ये कुछ भी करे तो रोक टोक, क्योंकि ये पर्सन इमोशनल है और फ्रीडम भी इनको काफ़ी ज़्यादा पसंद है, आपको भी पसंद है। सो, हर कोई अपना अपना जो है ना यहाँ पे फ्रीडम चाहता है। यहाँ पे मुझे लगता है कि आपने कोई बाउंड्रीज़ भी क्रिएट की हैं अपने लिए, कुछ ऐसी बाउंड्रीज़ जिसको पार करने के लिए इनको काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ेगा। यहाँ पे आपके साथ ये सपने बहुत ज़्यादा देखते हैं कि हाँ आपके साथ न्यू बिगनिंग हो और कनेक्शन आगे बढ़े, ठीक। यहाँ पे कुछ चमत्कार, कुछ ऐसा हो जिससे आप दोनों का बॉन्ड जो है ना बहुत स्ट्रॉन्ग बन जाए, आप दोनों एक दूसरे को बहुत प्योर हार्ट से जो है ना एक न्यू बिगनिंग कर पाओ, ठीक है, एक नया सवेरा कर पाओ, आपके लाइफ में एक नया, ठीक है, एक नयापन आ सके, आपकी रिलेशनशिप में एक नयापन आ सके। तो ये पर्सन का मैं देख पा रही हूँ कि आपके जो पर्सन हैं अभी फ़िलहाल मैं देख पा रही हूँ कि ये पर्सन आपके साथ बहुत ही अच्छे अच्छे ख्वाब देख रहे हैं, बहुत ही अच्छे अच्छे सिचुएशन को सामना करने के बारे में सोच रहे हैं, ठीक है। तो मैं देख पा रही हूँ कि ये पर्सन के अंदर अगर कोई निगेटिविटी थी, कुछ नेगेटिव थॉट्स थे, कुछ नेगेटिव बातें इन्होंने बोली थी, तो उसको उसको ये इस पर्सन को रियलाइज़ हो रहा है और ये पर्सन आपसे माफ़ी मांगने के बारे में भी सोच रहे हैं। ये चाहते हैं कि आप इनका साथ छोड़ करके बिल्कुल भी नहीं जाओ, कहीं भी नहीं जाओ, क्योंकि ये पर्सन नहीं रह पाएंगे आपके बिना, ठीक है। आपके बगैर ये तो ये पर्सन रह ही नहीं सकते। मैं देख पा रही हूँ कि ना इनकी चाहत ऐसी है कि नहीं रह सकते, इनको अपने रिलेशनशिप में जो है ना आना है। देखो यहाँ पे कार्ड आ गई, आ भी गया एक्शन का कार्ड। ये पर्सन चाहते हैं कि हाँ आप दोनों के रिलेशनशिप में कुछ जो है ना एडवांस हो, ठीक है, कुछ अच्छा हो, कुछ कुछ पॉजिटिव हो, जिससे जो है ना ये पर्सन भी पॉजिटिव हो सके। थ्री ऑफ पेंटिकल्स, यहाँ पे ये पर्सन किसी ना किसी से आपके बारे में भी बातें करते हुए नज़र आ रहे हैं। हो सकता है कि अपने घर के फैमिली मेम्बर से ही बातें करें, बट ये पर्सन बातें करते हुए ही नज़र आ रहे हैं। जैसे कि ये पर्सन जो है ना किसी अपने फ्रेंड से भी बातें करें या फिर फैमिली मेम्बर से बातें करें, बट बातें कर रहे हैं ये पर्सन, ठीक, क्योंकि यहाँ पे क्लियर है कि जिससे भी बातें कर रहे हैं वो इनको कुछ ना कुछ सजेशन दे रहा है, चाहे अच्छा दे रहा है या ख़राब दे रहा है, बट they रहा है, ठीक है। यहाँ पे क्वीन ऑफ पेंटिकल्स, तो यहाँ पे कोई इन इनकी फीमेल फ्रेंड हो सकती है या मदर हो सकती है, जिनके जिनके बारे में ये सोचते हैं और जिनके बारे में सोच करके या जिनके बारे में मैं कहूँगी कि उनके बारे में ही आ, सोच करके और ये पर्सन जो है ना कहते हैं कि हाँ चलो ठीक है, आ, हम आ, जो है ना आ, आगे बढ़ते हैं, रिलेशनशिप में आगे बढ़ते हैं और सजेशन क्या होना चाहिए, क्या करना चाहिए मुझे, ये जो है ना यहाँ पे करते हुए दिख रहे हैं। टू ऑफ कप्स, आपके पर्सन आपको छोड़ नहीं सकते हैं।
इनको बेचैनी होती है जब भी ये आपके करीब नहीं होते हैं, आपसे बात नहीं करते हैं, इनको अलग सी बेचैनी होती है, ठीक। यहाँ पे इनसिक्योरिटी भी फील होती है, इनसिक्योर होते हैं ये पर्सन आपको लेकर के। बट ये पर्सन का दिख रहा है कि देखो ये पर्सन जो है ना आपसे दिल से प्यार करते हैं और दिल से जो है ना, दिल से एक्सेप्ट भी करना चाहते हैं आपको। मैं देख पा रही हूँ कि दिल से ये चाहते हैं आपको और दिल से एक्सेप्ट भी करना चाहते हैं, न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, ठीक। अब आपके साथ न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, जो भी चीज़ें पास्ट में हुई हैं उसको भुला करके एक नया सवेरा क्यों ना किया जाए। इस पर्सन की ऐसी सोच है, ठीक है, इस पर्सन की ऐसी चाहत है कि मैं न्यू बिगनिंग करूँ, है ना। तो यहाँ पे ये है, लेकिन यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं जिसकी वजह से आपके पर्सन यहाँ डिसीज़न नहीं ले पा रहे हैं, न्यू बिगनिंग या फिर एक नई शुरुआत नहीं हो पा रही है, जिसके कारण से ये पर्सन थोड़ा परेशान मुझे नज़र आ रहे हैं। ये पर्सन का ऐसा भी है कि इस पर्सन का बिहेवियर कहें या फिर इस पर्सन की ऐसी एनर्जी ही है कि जगलिंग करना है ना, ये साफ-साफ बात करने वालों में से नहीं दिख रहे हैं। ऐसा दिख रहा है जैसे कि हमेशा ही जो है ना परेशान रहते हैं, हमेशा ही दो दो चीज़ों में कंफ्यूज रहते हैं, दो लोगों में परेशान रहते हैं, अपना प्रॉफिट अपना लॉस ज़्यादा सोचते हैं। एक्शन लेने से पहले ये पर्सन ज़्यादा ही, ठीक है, डीपली डीपली सोचते हैं कि क्या ये प्रॉफिटेबल होगा रिलेशनशिप या नहीं होगा, अगर होगा तो ही मैं एक्शन लूँगा, अगर नहीं होगा तो एक्शन नहीं लूँगा। इनकी एनर्जी ऐसी है आपके पर्सन की, ठीक। यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पर्सन लगभग लगभग यही सोचते हैं कि नहीं, अगर फ्रूटफुल रहा रिलेशनशिप तो मैं आगे बढ़ूँगा, ठीक है। क्वीन ऑफ कप्स, मैं उनको प्रपोज़ल दूंगा, उनके साथ शादी करूंगा और उनके साथ अपना घर बसाऊंगा, ठीक है। पेज ऑफ कप्स की एनर्जी, ठीक है, पेज ऑफ कप्स की एनर्जी क्लियरली बता रही है कि आपके पर्सन आपको प्रपोज़ल देना चाहते हैं, बट अगेन ये दो रास्ते पे खड़े हैं, ठीक है, दो रास्ते पे खड़े हैं। दो रास्ते पे खड़े क्यों हैं? तो यहाँ पे क्या है कि ये पर्सन जो है इस तरीके से दो रास्ते पे खड़े हो चुके हैं कि इनको समझ में ही नहीं आ रहा है कि हाँ ये करे या ना करे, करे क्या करे, क्या डिसीज़न लें, क्योंकि यहाँ पे थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट भी हो सकती है, स्पेशली इनकी मदर, ठीक है, या इनका करियर, ठीक है। दो चीज़ें मुझे थर्ड पार्टी में नज़र आ रही हैं, इनके, इनका करियर और इनकी मदर, ठीक, और आ, हो सकता है कि इनके फादर भी इन्वॉल्व हो इसमें। तो नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन आपके साथ तो न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, आपके साथ रिलेशनशिप में आना चाहते हैं, फिर से वर्क करना चाहते हैं अपने रिलेशनशिप पे, बट क्या है ना कि इस रिलेशनशिप में अब कुछ इनको लगता है कि शायद मैं एफर्ट्स डालूंगा तो मैं सक्सेस नहीं हो पाऊँगा, तो मुझे पहले सोचना चाहिए डीपली, उसके बाद अपने रिलेशनशिप में वर्क करना चाहिए या चलना चाहिए। तो ये आपके पर्सन आपका साथ चाहते हैं, आपके साथ जीवन भर का साथ चाहते हैं, मैं यही देख पा रही हूँ आपके कार्ड में, ठीक। सो, ये रही आज की रीडिंग, आपकी रीडिंग। फिर मिलते हैं अगली रीडिंग में, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। Bye bye.